तो हम बात करते हैं ज्योमेट्रिकल ISOMERISM की, ध्यान से सुनिएगा। तो मेरा पहला पॉइंट ये है कि ज्योमेट्रिकल ISOMERISM है क्यों और कैसे ये स्ट्रक्चर से डिफरेंट है। स्ट्रक्चर में मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम होना चाहिए, लेकिन स्ट्रक्चर फॉर्मूला डिफरेंट होना चाहिए। तो ज्योमेट्रिकल में मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी सेम है, स्ट्रक्चर फॉर्मूला भी सेम है, लेकिन थ्री डी डिस्ट्रीब्यूशन या three D structure formula same नहीं है, या distribution of atom around carbons वो सिस्टमेटिक अलग अलग है, यानी सेम चीज नहीं है। तो मुझे तो अभी तक समझ में नहीं आया कहना क्या चाहते हैं जीआई में, एक बार और। तो ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स की डेफिनेशन तो तब समझ में आएगी जब इसको आप विजुलाइज कर पाओगे दिमाग में। मेरे हाथ में एल्कीन है, दिख रहा है? कैसे पता लगाया है एल्कीन है भाई? मेरे हाथ में ये कंपाउंड है इस तरह का, ये पाई बॉन्ड है, दिख ही नहीं रहा, अब दिखेगा। ये जो ब्लैक है दिख रहा है अब, वो ये कार्बन, और ये जो पाई बॉन्ड है, पार्शियल पाई बॉन्ड होता है, आप समझते हैं जनरली अपन इसको ऐसे दिखाते हैं, ऊपर ये ऊपर वाला पाई बॉन्ड, ये नीचे वाला पाई बॉन्ड, और ये एक तरफ आपके पास पिंक है, पिंक मैंने क्लोरीन ले लिया और एक तरफ क्या ले लिया, दोनों पिंक है, तो पिंक दोनों तरफ ऊपर की तरफ है और हाइड्रोजन नीचे की तरफ है, वाइट कलर हाइड्रोजन को। तो इतना बड़ा बनाने की जरूरत नहीं है, मैं इसको ऐसे दे देता हूं डबल बॉन्ड। तो ये कितने पाई बॉन्ड है, दो है या तीन है या एक है? एक। पाई बॉन्ड ऊपर और नीचे मिला के एक बन रहा है, ये दो नहीं है, एक है, ठीक है। तो ये आपके पास Cl और एक ही पास H, ये Cl और एक H, ठीक है। इनके बीच की डिस्टेंस मान लीजिए X है, ये कंपाउंड है। एक दूसरा कंपाउंड देखते हैं, इसमें एक Cl इस तरफ है, इस तरफ H है, और यहाँ Cl है और यहाँ H है, और यहाँ जो डिस्टेंस है वो क्या है, Y। आप बताओ X और Y सेम है या अलग है? अलग है। X छोटा है, दिख भी छोटा रहा है, Y बड़ा है। तो मेरे जो पॉइंट क्लियर हो रहा है कि भाई ठीक है, इस समय X है और अगर ये चीज अपोजिट होती तो इधर चल जाता है तो क्या होता, Y आ जाता। तो पहले देखूं कि क्या ये एक दूसरे में कन्वर्ट है, नहीं हो सकते। क्यों? क्योंकि ये लॉक हो गया, लॉक हो गया। अगर आप किसी को एक हाथ से पकड़ोगे तो घुमा सकता है वो, लेकिन दो हाथ से पकड़ लोगे तो लॉक हो जाओगे। वैसे ही ये लॉक हो गया, आपने तो बल्कि इसको तीन तरफ से पकड़ लिया, दोनों ऊपर मिला के एक पाई बॉन्ड और बीच में एक, तो ये लॉक हो चुका है, अब ये घूम नहीं सकता। तो एक आइसोमर तो ये हो गया। ये क्लोरीन और ये हाइड्रोजन इस कार्बन से जो अटैच हो रहा है, दिख रहा है, ये क्लोरीन ये हाइड्रोजन। अगर मैंने इन दोनों की पोजीशन इस तरह से रखता हूं तो क्या इसका आईयूपीएसी नेमिंग में अभी तक कोई फर्क पड़ेगा? नहीं।
कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, उसी कार्बन से अटैच है बस इधर की जगह इधर। लेकिन अब देखो क्या इन दोनों क्लोरीन के बीच में डिस्टेंस चेंज हो गई? हाँ, पहले क्या थी, अब क्या हो गई? वाई। पहले से बढ़ी या कम हो गई? बढ़ गई। क्या ये उसमें कन्वर्ट हो सकता है? नहीं। तो ऐसे तोड़ के थोड़ी ना अलग हो जाता है कंपाउंड, ये उससे अलग कंपाउंड है। क्या ये आपस में रूम टेम्परेचर में कन्वर्टेबल है एक दूसरे में? क्या ऐसे इक्विलिब्रियम साइन लगा सकता हूं? नहीं। बेवकूफ हूं क्या मैं लगाऊंगा जो? समझ में आ रहा है? तो ये अलग है, ये एक अलग कंपाउंड है। अब इनको स्ट्रक्चर में रख नहीं सकते क्योंकि molecular formula same, structure formula same. Structure का कैसे पता चला? आईयूपीएसी नाम सेम, अभी तक तो पोजीशन वही आएगी, one two dichloro ethene, one two dichloro ethene, IUPAC name में कोई फर्क आ ही नहीं रहा। तो यानी ये एक दूसरे के अभी तक तो क्या है, स्ट्रक्चर तो है नहीं। जीआई है तो देखते हैं, अब जीआई में आने लग गया यार, ये इससे पता चल रहा है भाई इसकी कुछ प्रॉपर्टी तो अलग है। हो सकता है इस जगह देखो इसका डायपोल मोमेंट बाहर की तरफ, इसका इधर की तरफ, नेट डायपोल मोमेंट कितना आ जाएगा? जीरो। लेकिन अगर ये इस तरफ होता तो डायपोल मोमेंट क्या होता? ज्यादा होता, और बहुत ज्यादा होता, ज्यादा डायपोल होता है तो boiling point melting point generally क्या होते हैं? ज्यादा होते हैं, पोलैरिटी ज्यादा होती है। तो दोनों कंपाउंड के boiling point melting point same नहीं आएंगे, ये फिजिकल प्रॉपर्टी हो गया। केमिकल प्रॉपर्टी भी कुछ अलग हो जाएगी पोलैरिटी के साथ, रिएक्टिविटी भी चेंज हो जाएगी। तो कहीं ना कहीं डिफरेंस तो है, और प्रॉपर्टीज में डिफरेंस है, और हम इस तरफ से देख रहे हैं तो ये हमारे लिए क्या है, ब्लॉक लॉक हो गया, अब आप मूव भी नहीं कर सकते रूम टेम्परेचर पे। तो ये दोनों कंपाउंड एक नहीं है, अलग है। तो हमने इसको क्या नाम दिया, अब हमने इनको नाम दिया ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स, क्योंकि ज्योमेट्री की वजह से ऐसा हो रहा है। तो मुझे लगा एल्काइन में भी होता होगा, एल्काइन में तो बहुत अच्छे से लॉक होता है। मान लीजिए यहां पर Cl है और यहां पर H है, तो क्या ये GI शो कर पाएगा? नहीं। आप इस H को चेंज ही नहीं कर सकते, H को उधर ले जाओ, Cl को इधर लाओ तो भी कोई ठीक है ना। तो जो इनके बीच में डिस्टेंस है क्या वो चेंज हो जाएगी क्या? नहीं। बोलो होगी क्या? नहीं, ये नहीं होगी। इधर देख लो, ये मेरे पास एल्काइन, कितने पाई बॉन्ड है? दो, एक येलो कलर में दिख रहा है, रेड कलर में दिख रहा है। मान लीजिए ये ब्लू कलर आयोडीन को है, ये व्हाइट, कैसे भी कर लो इनमें पोजीशन ही नहीं है, ठीक है। तो अब क्या होता है, क्या ये एक दूसरे के जीआई होंगे? नहीं। अगर आप कभी ऐसे किसी एल्कीन में ये तोड़ के इधर और एटम की पोजीशन चेंज कर दोगे तो फिर वो जीआई नहीं कहलाते, वो स्ट्रक्चर आइसोमर्स होते हैं। वो और बात है, यहाँ पर कुछ भी नहीं बन पाएगा क्योंकि आइडेंटिकल पोजीशन आ रही है, लेकिन बनेंगे तो फिर वो स्ट्रक्चर होंगे। समझ में आ रही है बात? तो ये हमारा पहला लॉजिक है कि एल्काइन क्या जीआई शो कर पाएगा?
नहीं, नहीं कर पाएगा। क्यों नहीं कर पाएगा? क्योंकि एक तरह से एक ही वैलेंसी है इसके पास, दो होनी जरूरी है जिससे वो आपस में चेंज हो जाए, एक से तो कुछ भी नहीं होने वाला। सही है। तो जीआई कौन शो करेगा जनरल वे में? एल्केन नहीं, एल्केन में लॉक ही नहीं होता, रोटेट कर लो, कोई दूर है कोई बात नहीं। एल्कीन हाँ, एल्काइन नहीं। तो हम पहले ये पढ़ते हैं कि कौन शो कर पाएगा कौन नहीं शो कर पाएगा और जीआई है क्या डेफिनेशन के साथ। तो डेफिनेशन क्या होगा? अब डेफिनेशन बनाना बहुत आसान है। क्या बनेगी डेफिनेशंस? सिंपल है, compounds in which rotation is restricted, यानी rotations compound in which rotations is restricted, यानी घूम नहीं सकता रोटेशंस उस बॉन्ड के अकॉर्डिंग, एंड डिस्टेंस बिटवीन ग्रुप, जैसे पहले देखा था ग्रुप क्लोरीन था, between group should be difference, should be difference, different, should be different. तो ये देखिए रोटेशंस थे यहाँ एक्स है और इसका आइसोमर्स ये क्या हो जाएगा दिस। कोई दिक्कत आई? पक्का आईयूपीएसी नेम नहीं चेंज होना चाहिए, पहले भी वन टू डाइक्लोरो था, लेकिन अगर ये उठ के, ये क्लोरीन उठ के इस एटम की पोजीशन को ही चेंज कर देता, कैसे चेंज कर देता समझना आप, ऐसे चेंज कर देता तब आईयूपीएसी नेम ही चेंज हो गया, वन वन डाइक्लोरो एथीन हो जाएगा, नाम चेंज हो गया ना। तो क्या नाम चेंज हो गया? तो अब ये आइसोमर है पहले वाले से, हाँ, लेकिन अब ये स्ट्रक्चर आइसोमर है, अब ये जीआई नहीं है। समझ में आ रहा है? तो क्या ये जीआई शो करेगा? अब नहीं, ये स्ट्रक्चर है। क्यों नहीं करेगा? आप जीआई के लिए आपने कह दिया साहब, आपने यही तो बोला था पहला रिस्ट्रिक्शन होना चाहिए। देखिए ये पहला रोटेशन इज रेस्ट्रिक्टेड, रोटेट नहीं हो पा रहा। लेकिन मैंने ये भी बोला है कि अगर आप इनकी पोजीशन आपस में ऐसे चेंज करेंगे तो डिस्टेंस बिटवीन एटम्स चेंज होनी चाहिए। पहले व्हाइट और पिंक में क्या डिस्टेंस थी, वाई तो अब भी वाई है, पहले एक्स थी तो अब भी एक्स है, यहाँ पर कोई चेंजेज हुआ ही नहीं, तो वो चेंजेज होना चाहिए। यानी ये दोनों डेफिनेशन मिलके जीआई को डिसाइड करेगी, अकेली डेफिनेशन नहीं करेगी। एंड लगाया मैंने और नहीं लगाया, आ रही है बात समझ में? तो बहुत इजी है यार ये तो जीआई पतना। तो एल्कीन के अंदर इजी है, हाँ, आईयूपीएसी नेम चेंज नहीं होना चाहिए, सही है। तो हमें आगे हम इनकी आईयूपीएसी अलग तरह से एक और वर्ड लगाते हैं जो हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन बेसिक जो आईयूपीएसी नेम है जो अभी तक हमने पढ़ी है वो चेंज नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो साइंटिस्टों को पता चल गया कि अगर ये दो अलग कंपाउंड है तो इनके लिए आईयूपीएसी में कुछ और नियम चेंज होने चाहिए, इनके आगे कुछ अलग लगाना चाहिए, तो वो हम अब पढ़ेंगे। नॉर्मल आईयूपीएसी में अभी तक कोई दिक्कत है ही नहीं। समझ में आई कुछ गणित? तो लिखो, एग्जाम्पल्स हमारे पास होंगे।